Hello everyone and once again welcome to WsCube Tech, myself Umar Taskeer. Guys, इस पर्टिकुलर video में हम लोग देखने वाले हैं किस तरीके से हम लोग यहाँ पर इमोजीज इंसर्ट कर सकते हैं, यानी Google Data Studio के अंदर किस तरीके से हम लोग इमोजीज इंसर्ट कर सकते हैं। तो गाइस, यहाँ पर आप देख सकते हो मेरे लैपटॉप स्क्रीन के ऊपर मैंने यहाँ पर कुछ प्रोडक्ट्स ले रखे हैं, यानी कुछ बहुत ही बेसिक सी डमी डेटा है। यहाँ पर यहाँ पर कुछ प्रोडक्ट है, जैसे इस प्रोडक्ट को रेटिंग मिली है वन टू, इसको थ्री मिली है, ठीक है। यहाँ पर सेवन प्रोडक्ट्स हैं और इन सेवन प्रोडक्ट्स को कुछ इस टाइप से रेटिंग मिली, इसको रेटिंग वन मिली, इसको टू मिली, इसको थ्री मिली है, फोर फाइव सिक्स सेवन इस टाइप से इन अलग अलग प्रोडक्ट्स को अलग अलग रेटिंग्स मिली है आउट ऑफ टेन। मान के चलते हैं ये कुछ भी हो सकता है, इसको फाइव भी मिल सकती थी, फोर भी, बट ये केवल एक डमी टाइप की डेटा है आ, आपको समझाने के पॉइंट ऑफ व्यू से। अब मैं ये चाह रहा हूँ कि यहाँ पर जो रेटिंग लिखी हुई है वन, इसकी जगह पर एक स्टार आ जाए, ठीक है, एक इमोजी स्टार बन के आ जाए। यहाँ पर जो रेटिंग लिखी हुई है रेटिंग टू, इसकी जगह पर दो स्टार्स आ जाए। यहाँ जो रेटिंग लिखी हुई है रेटिंग थ्री, इसकी जगह पर तीन स्टार्स आ जाए। उसी तरीके से सेवन जो नंबर यहाँ पर लिखा हुआ है इसकी जगह पर सात स्टार्स हमें यहाँ पर शो होने लगे, इमोजी स्टार शो होने लगे। तो इसके लिए गाइस हमें क्या करना पड़ेगा, एक नई डायमेंशन हमें ऐड करनी पड़ेगी और हम लोग पहुंचेंगे सीधे क्रिएट फील्ड में। और यहाँ पर मैं लिख देता हूँ स्टार रेटिंग, राइट, और यहाँ पर हमें उसका फॉर्मूला क्रिएट करना पड़ेगा। तो गाइस हम लोग आ जाते हैं केस के ऊपर। केस के बाद हमें यहाँ पर लिखना है व्हेन, ठीक है, when rating is equal to, when rating is equal to one, right, then हमें क्या करना है, हमें यहाँ इन्वर्टेड कॉमास बनाने और बीच में आके हमें, अगर आप विंडोज के ऊपर काम कर रहे हैं देन आपको विंडो और डॉट ये प्रेस करना है। जैसे आप प्रेस करेंगे यहाँ पर आप देखेंगे इमोजीज आपके सामने आ जाएंगी। तो मैं यहाँ से स्टार को सेलेक्ट कर लेता हूँ, मैंने टाइप किया बेसिकली स्टार, अब मैं यहाँ पर स्टार को सेलेक्ट कर लेता हूँ, right. So when rating is equal to one then single star. इसी तरीके से मैं इसको कॉपी कर लूंगा और यहाँ मैं नेक्स्ट लाइन में आ जाता हूँ, फंक्शन एंटर दबा के, और यहाँ मैं कंट्रोल we कर दूंगा। और यहाँ पर गाइस मैं और भी ज़्यादा इसको एक बार जो है नेक्स्ट लाइन में लाके वापस मैं कंट्रोल we कर देता हूँ, क्योंकि हमें सेवन तक चाहिए। तो मैं एक बार ये सेवन फिल कर देता हूँ पूरे, ठीक है, फोर हो जाएंगे ये, एंड यहाँ पर फाइव हो गया, then six and then seven, right. तो ये सेवन हो गए हमारे। अब हम यहाँ पर थोड़े से जो नंबर्स हैं उनको भी चेंज कर देते हैं, वन टू हो जाएगा, three four, right, and five six and last वाला जो है हमारा सेवन। और यहाँ पर गाइज हमें क्या करना है, यहाँ पर हमें स्टार्स के नंबर भी इंक्रीज करने हैं, फाइन। तो यहाँ पर मैं इसको कॉपी कर लूँगा, यहाँ मैं इसको पेस्ट कर देता हूँ। तो यहाँ दो स्टार्स हो गए, यहाँ हमारे तीन स्टार्स हो जाएंगे, ठीक है। उसी तरीके से नीचे हमारे चार स्टार्स हो जाएंगे, मैं तीनों को कॉपी कर लूँगा यहाँ से और यहाँ पर मैं चार स्टार्स बना देता हूँ। उसी तरीके से नीचे हमारे यहाँ पर पाँच स्टार्स हो जाएंगे, ठीक है, here it is. यहाँ पर हम लोग पाँच स्टार कर देते हैं एक बार के लिए, ये पाँच स्टार हो गए। यहाँ पर हमारे सिक्स स्टार्स हो जाएंगे, तो मैं फाइव के फाइव स्टार्स यहाँ से कॉपी करके यहाँ सिक्स कर दूंगा। यहाँ पर ऑल सिक्स मैं कॉपी कर दूंगा, थोड़ा सा यहाँ पर वर्क है, और इसको मैं एंटर कर दूंगा। बाकी हमारे सिंटेक्स में एंड में यहाँ पर मुझे एंड लिखना पड़ेगा, तो मैं एंड यहाँ पर लिख दूंगा। और आप देखोगे यहाँ पर छोटा सा भी आपको टिक मार्क ग्रीन कलर का दिख जाएगा, जो बताता है कि जो हमारा सिंटेक्स है।
जो भी हम लोगों ने फॉर्मूला यहाँ पर इंप्लीमेंट किया है वो परफेक्ट है और सही है। इसके बाद गाइस हमें क्या करना है, यहाँ पर उसे, हमें इसे अप्लाई कर देना है। तो जैसे ही आप अप्लाई करेंगे यहाँ पर आप देखेंगे एक नई डायमेंशन आपको यहाँ पर क्रिएट होते हुए दिख जाएगी। फाइन। तो गाइस इस टाइप से आप किसी भी तरीके की जो इमोजी है उसको आप यहाँ पर शो करा सकते हैं। अब अगर मैं चाहता हूँ कि मुझे रेटिंग से नहीं दिखानी है, जो न्यूमेरिकल रेटिंग्स दिख रही हैं मुझे नहीं दिखानी है, तो सिंपली ये जो रेटिंग्स का नंबर्स थे इसको मैं यहाँ से रिमूव कर दूंगा, ठीक है। और ये जो डेटा आप देख रहे हो बेसिकली मैंने यहाँ पर गूगल शीट में डमी डेटा बना रखी थी केवल आपको समझाने के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो आप इसको देख सकते हैं। वहीं पर अगर मैं यहाँ पर डेटा चेंज करता हूँ, जैसे मैं ये फोर है और मैं इसको भी फोर कर दे रहा हूँ एक बार के लिए, इसको भी मैं फोर कर दे रहा हूँ, ठीक है। तो इन ऊपर वाले जो तीन हैं इनको वन टू थ्री रेटिंग मिली है और उसके बाद जो बाकी के चार हैं उनको फोर रेटिंग्स मिली है। मैं यहाँ वापस आ जाता हूँ, एक बार मैं इस डेटा को रिफ्रेश करूंगा, तो जैसे ही मैं डेटा को रिफ्रेश करूंगा आप देखो यहाँ पर फोर दिख गया। तो इससे हमें ये पता चल रहा है कि रियल टाइम में चीज़ें चेंज हो रही हैं। तो इस टाइप से आप emojis को भी यूज़ कर सकते हैं, ऐसा नहीं कि स्टार emojis को ही हम लोग यूज़ कर सकते हैं, ये भी हमें समझ में आना चाहिए। यहाँ पर तो मैंने एक डायमेंशन क्रिएट करी हुई है, हम चाहें तो यहाँ पर कोई दूसरी इमोजी भी ले सकते हैं। मैं वापस आता हूँ यहाँ पर, ठीक है, और मैं वापस विंडोज़ और डॉट सेलेक्ट करता हूँ एंड लेट्स से इस बार मुझे कोई दूसरी इमोजी लेनी, ये वाली लेनी, तो मैं ये भी सेलेक्ट कर सकता हूँ यहाँ से टू टाइम्स ये भी सेलेक्ट कर सकता हूँ। यहाँ पर मुझे कोई और दूसरी इमोजी लेनी है तो उसका भी स्कोप है हमारे पास, ठीक है। हम किसी भी टाइप की emojis यहाँ पर ले सकते हैं। लेट्स से मैं यहाँ पर ये वाली इमोजी जो है, ये वाली इमोजी यहाँ पर शो करना चाहता हूँ, तो ये भी मैं यहाँ पर शो कर सकता हूँ, ठीक है। थ्री हो गए और मैं गाइज इसको सिंपली अप्लाई कर दूंगा, मुझे यहाँ पर अभी जो है चीज़ें रिफ्लेक्ट होनी शुरू हो जाएंगी। फाइन, तो मैं इसको अप्लाई कर देता हूँ। ये एक बार के लिए जो हमारी टेबल है इसको रिफ्रेश हो जाने देते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो ये इंसर्ट हो गई। तो गाइज ये जनरली तभी यूज़ करते हैं आप जब आप किसी चीज़ को गुड या बैड शो कराना चाहते हैं। जैसे यहाँ पर रेटिंग्स है तो वो एक चीज़ का इंडिकेटर है, ठीक है। जब कभी भी आप इंडिकेशंस देना चाहते हैं, जैसे गुड रेटिंग्स जो हैं उनको आप स्माइली से, पॉजिटिव स्माइली से आप शो करा सकते हो। वहीं पर जो बैड रेटिंग्स है, सैड वाली जो स्माइली होती है उससे आप शो करा सकते हो। तो ये भी चीज़ है कि जहां पर जो स्टार्स हैं, आप नई कंडीशंस भी बना सकते हो कि जहां पर जो स्टार्स हैं वो, अ, वन है, ठीक है, वहां पर आप सैड इमोजी शो करा दो, ठीक है। तो इसको भी हम लोग कर सकते हैं। तो यहाँ पर अगर स्टार वन है तो यहाँ सैड इमोजी हो जाए या बैड रेटिंग लिख के आ जाए, तो ऐसे भी हमारे पास ऑप्शंस हैं, ये भी हम कर सकते हैं। बेसिकली बहुत सारे ऑप्शंस हमें मिलते हैं Google Data Studio के अंदर कि हम अपनी जो डेटा है उसको विजुअलाइज कर सकें, जो इन्फॉर्मेशन हम शो करा रहे हैं उसको विजुअलाइज कर सकें। दोस्तों इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.